नमस्कार दोस्तों सब्सक्राइब करें हमारे चनल सेक्सिक गुरुजी को और बैल आइकन को दबाना ना भूले ताकि हर वेकेंश और नौट्स की नीज सबसे पहले आप तक होचे तन्यवाद दोस्तों, आज सचेवालया में एजुकेशन सेक्रेटरी नरेश पाल गंगवार जी से हमारे प्रतेनिधी मंडल की फिर वारता हुई रीट लेवल प्रत्थम 2018 के लिए नरेश पाल गंगवार जी ने कहा कि कोर्ट से मामला हल होते ही तुरंत नियुक्ती के आदेश जारी कर देंगे और हमारी पूरी तयारी है और हमें कल का इंतजार है दोस्तों अब कल ही पता चलेगा की फैसला आता है या फैसला सुरक्षित होता है मैं खुद कोर्ट में मौजूद रहूंगा भगवान से दुआ करो की कल फैसला आ जाए और कल ही रीट लेवल सेकंड की कोर्ट में सुनवाई है सरकार की तरफ से आग नर्पत मल लोडा जी करेंगे पैरवी रीट लेवल दो के अभ्यर्थियों को घबराने की आवश्यक्ता नहीं है कल तारीक मिलने के अलावा कुछ मिलने वाला नहीं है और सितंबर में चैनित अभ्यर्थियों की नियुक्ती प्रक्रिया पूरी हो जाएगी 2016 रीट शिक्षक भरती की वेटिंग के लिए रीट लेवल दो 2018 में फरजी दिग्रीधारियों के खिलाफ जाँच करवा कर कार रवाई करने की मान को लेकर हमने नरेश पाल गंगवार जी को ग्यापन सौपा दोस्तों नरेश पाल गंगवार जी ने कहा कि आप भी फरजी दिग्रीधारियों पर नजर बनाए रखे यदि आपके कोई फर्जी डिग्रीधारी अभ्यर्थी पकड में आता है तो उनकी शिकायत हमें करें और आप भी उनके खिलाफ कानूनी काररवाई करें। Education Secretary नरेश पाल गंवार जी ने हमारे सामने डिप्टी सेकरेटरी संजय कुमार शर्मा जी को बुलाकर दोनों ग्यापनों को मार्क करके अगरिम काररवाई के लिए सौंप दिया था और डिप्टी सेकरेटरी संजय कुमार जी ने बताया कि वह भी कानेर निदेशाले को आगे क कार्रवाई के लिए भेज रहे हैं. रीट लेवल प्रथम और रीट लेवल सेकंड. 2018 की वेटिंग लिस्ट के लिए कहा कि पहले कल कोर्ट में क्या होता है उसके बाद ही वेटिंग लिस्ट के बारे में सोचेंगे. दोस्तों वेटिंग लिस्ट मामले में पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिला लेकिन इसके लिए के बहुत जल्द दबाब बनाना होगा यदि वेटिंग लिस्ट जल्द से जल्द जारी करवानी है तो और आचार सहिता से पहले नियुक्ती लेनी है तो दोस्तों मैं सचेवालया में आज मुख्य चुनावायूक्त श्री आनंद कुमार जी से मिलकर आया हूँ उन्होंने साफशाब्दों में कहा है कि आचार सहिता लगने के बाद कोई भी नियुक्ती आदेश नहीं होंगे जो भी आदेश हुंगे वह आचार सहिता लगने से पह हमें किसी भी हालत में REIT LEVEL प्रथम 26000. REIT LEVEL द्वितिय के 28,000 बेरोजगारों की नियूक्ति प्रक्रिया पूरी कर्वानी है, इसके साथ ही सेकंड ब्रेड. 2016 की नियूक्ति प्रक्रिया और REIT LEVEL प्रथम 2018 और लेवल द्वितिया. 2018 की वेटिंग लिस्ट जल्द से जल्द जारी करवा कर नियुक्ती प्रक्रिया पूरी करवानी है इसके लिए हमें संघर्ष करना होगा और सरकार पर दबाव बनाना होगा। रीट 2016 साइंज मैथ मामले की सुनवाई 12 सितंबर को है और सरकार पूरी ताकत के साथ 12 सितंबर को मामले का हल करवाने की पूरी कोशिश करेगी हालांकि रीट शिक्षक भरती 2018 साइंज मैथ की नियुक्ती प्रक्रिया प्रभावित नहीं होगी। दोस्तों, अक्टूबर में आचार सहिता लग जाएगी और बेरोजगारों को दर्दर की ठोकरें खाने के अलावा कुछ भी नहीं मिलेगा इसलिए अभी समय है जाग जाओ और सोती हुई सरकार को जगा दो और अपनी आवाज बुलंद करके। उपेन यादव, राजस्तान बेरोजगार एकी कृत महासंग, दोस्तों और भी अथंटिक न्यूज और लेटस्ट अप्डेट्स से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। वीडियो को अपने वॉट्स अप फेस्बुक ग्रूप में शेयर करे धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत